नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? नमस्कार, मैं हूं Rakesh, आप लोगों के सामने स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। UPPCS 2022 mock test number second. हर MOCK TEST में 25 क्वेश्चन हम लोग करते हैं। 25 क्वेश्चन का एक सेट आपको मिल चुका है, दूसरा सेट आप लोग के सामने है, जिसके अंतर्गत हम लोग बिल्कुल pcs में जिस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं वैसे क्वेश्चन देखेंगे। और इस MOCK TEST को अगर आप कर लेते हैं, करीब करीब हम 15 से 20 MOCK TEST करेंगे, जिसमें कि 500 से 600 क्वेश्चन सीधे सीधे हैं। शानदार क्वेश्चन है। और इसका जो दूसरा सेट है ये आपके सामने है। पहला सेट ऑलरेडी देख चुके हैं आप लोग, जिसने नहीं देखा है देख लीजिएगा, लास्ट लेक्चर वही था, 2 दिन का गैप हो गया, उसके लिए क्षमा चाहता हूँ, तबीयत ठीक नहीं थी। और अब दूसरे सेट में आप लोगों के सामने हम लोग उपस्थित हो चुके हैं। चलिए, पहला क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन पर दिख रहा होगा, इजी इजी क्वेश्चन है, पेपर में खूब कई बार पूछा गया है। देखिए, अगर आप pcs को देखेंगे ना तो आपको जनरल चीज़ें कुछ ऑब्जर्व होंगी। साइंस एनवायरनमेंट एक ऐसा पोर्शन है जहाँ से, अ, कई बार लगभग उस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं और स्कोरिंग पॉइंट है। साइंस और क-, अगर ईवीएस मिला लें आप, एनवायरनमेंट मिला लें, तो 30 के क्वेश्चन के आसपास होते हैं। और एक जनरल क्वेश्चन है, यही से स्ट्रेट क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेगा। पह-, ये क्या पूछ रहा है ये कि जो टमाटर होता है, इस, अ, टमाटर का जो लाल रंग मिलता है, जो टमाटो का रेड कलर है, इसके लिए, लिए, इस पिगमेंट के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, कौन सा तत्व इसमें रिस्पॉन्सिबल है? तो यह है बीटा कैरोटीन या एंथ्रोसाइनिन, लाइकोपिन या नन ऑफ these. देखिए, बीटा कैरोटीन भी कई बार आप लोग सुनते होंगे। बीटा कैरोटीन बेसिकली हमारे हेयर्स, नेल्स की ग्रोथ में बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है ना, बहुत ही ज़्यादा, ज़रूरी तत्व होता है हमारे शरीर के लिए। लेकिन टमाटर के केस में ऐसा नहीं है। टमाटर का जो लाल रंग होता है वो उस, उसका रीज़न है लाइकोपिन। क्या है लाइकोपिन? पे कई बार परीक्षा में आप लोगों ने देखा होगा, टमाटर का लाल रंग या मिर्च का तीखापन, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। या, अ, ग्रेप्स का, अ, ग्रेप्स के अंदर कौन सा एसिड होता है, जैसे टार्टरिक एसिड हो गया, या फ्रूट से हमें कौन सा, अ, स्वीटनर मिलता है, कौन किस प्रकार का सुक्रोज, हम किस प्रकार का हमको मीठापन जो मिलता है फ्रूट से, उसको क्या बोलते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं परीक्षा में और ये इजी क्वेश्चन में कंसीडर होते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए ईजी है, आपको ना मज़ा तब आएगा जब अपना स्कोर चेक करेंगे कि कैसा इस 25 क्वेश्चन आपने कितने सही किए। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर दिख रहा होगा, अभी दूसरा क्वेश्चन ही देखिएगा। पेलाग्रा और स्कर्वी, ये दो बड़े रोग हैं और मेरे ख्याल से बहुत कॉमन रोग हैं, बहुत ही कॉमन रोग हैं, ठीक है। इसको अगर आप देखेंगे तो पेपर में लगातार यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये एक मिनट, थोड़ा सा ना ये डिसबैलेंस हो रहा है स्क्रीन पे, हाँ बस ठीक है। पेलाग्रा अगर आप देखेंगे तो इसमें जो हमारी टंग होती है काफ़ी ख़राब हो जाती है, इन्फेक्शियस डिजीज़ होती है। और स्कर्वी, स्कर्वी बहुत फेमस डिजीज़ है कि जब हमारे अंदर विटामिन सी, अ, कम हो जाता है हमारे शरीर में, तो हमारे जो गम्स होते हैं, हमारे जो मसूड़े होते हैं, वहाँ से खून रिसने लगता है, पायरिया जैसी, अ, सिमिलरिटी वाली बीमारी हो जाती है। तो ये पूछ रहा है कि क्रमशः ये रोग किस विटामिन की कमी से होते हैं। तो जैसा, जैसा मैंने बताया, स्कर्वी किसकी कमी से होता है? Vitamin C. तो विटामिन सी वाला यहाँ ईजी है, एक ही ऑप्शन दिया हुआ है। अगर विटामिन सी के मेरे हिसाब से एग्जाम में 2 से 3 ऑप्शन होंगे तो क्वेश्चन थोड़ा सा जटिल बनेगा। तो पेलाग्रा जो कि कम पूछा जाता है, विटामिन बी थ्री, विटामिन बी थ्री जो है उसका, उसकी कमी एक बहुत बड़ा रीज़न आप लोग को पेलाग्रा की बीमारी होते हुए देखते हैं हम लोग। तो जो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, विटामिन बी थ्री की कमी से पेलाग्रा और विटामिन बी सी की कमी से स्कर्वी होता है। विटामिन सी जिसका वैज्ञानिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। विटामिन सी के ऊपर खूब क्वेश्चन आते हैं बिकॉज ये वो विटामिन है जो हम हमारी बॉडी की इम्यूनिटी के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। कोविड के दौरान आप लोगों ने विटामिन सी की की मेडिसिन का बहुत नाम सुना होगा कि ये इम्यूनिटी प्रदान करती है। हमारी बॉडी में सबसे कम समय तक विटामिन सी ही रहती है, बहुत जल्दी फ्लश आउट होती है हमारे शरीर से, ठीक है। इसलिए हमें इसकी रेगुलर इंटेक चाहिए होती है। सभी खट्टे फलों से ये हमें मिलती है, खासतौर से आंवला वगैरह, लेमन वगैरह, ऑरेंज वगैरह, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आप देखें, कलाई की हड्डियों को किस नाम से जाना जाता है? कलाई, रिस्ट, कलाई की जो हमारी हड्डियाँ हैं उसको किस नाम से जाना जाता है बताइए? मेटाटार्सल, टार्सल, मेटाकार्पसल या कार्पसल? जल्दी बताइएगा जी। मेटाटार्सल, टॉर्सल, मेटाकार्पसल या कार्पसल? तो इसमें आंसर जो हमारा है वो डी है। जी हाँ, मेटाकार्पसल, सॉरी कार्पसल। अब देखिए ये इसमें ना आपको लोकेशन थोड़ी सी देखनी पड़ती है। अगर आप लोगों ने कभी उसको सही से देखा हो, हमारी एनाटॉमी देखी हो, तो आपको आइडिया मिल जाएगा। ये बहुत इजी क्वेश्चन में कंसीडर होगा। देखिए जो कलाई की जो हड्डियाँ होती है ना उसको कार्पसल बोलते हैं। इसके अलावा जो हथेली, जो हमारा जो पाम होता है उसको मेटाकार्पसल बोलते हैं। टखना जो एंकल है उसको टॉर्सल्स बोलते हैं। और उसके बाद जो पैर के जो पंजे की जो हड्डियाँ होती है ना पतली वाली, उसको मेटाटॉर्सल बोलते हैं। इसको आप रट लीजिएगा। तो हमारा ये किस में है? डी। हमारे रिस्ट वाली जो हड्डियाँ हैं उसे क्या बोलेंगे? कार्पसल। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जी। क्या बोल रहा है इसे जरा पढ़िए। जब ह्यूमन काम करता है या मनुष्य काम करता है तो उसकी जब मांसपेशियां मतलब मसल्स में ऑक्सीजन की कमी की वजह से पायरुविक एसिड का जो का ब्रेकडाउन होने लगता है, है ना, वो किस रूप में चेंज होता है? जो पायरुविक एसिड होता है वो किस में बदलता है? ऑप्शन ए वाटर की फॉर्म में बदलता है, option B lactic acid, option C cholesterol में, या ऑप्शन डी ब्लड में। जल्दी बताइएगा। ये क्वेश्चन देखिए इनडायरेक्टली भी कई बार पूछा जाता है पेपरों में। जब आ, हमारी बॉडी में हमको थकान महसूस होती है तो किसकी वजह से महसूस होती है? ये क्वेश्चन भी इस तरह घूम के आता है। लैक्टिक एसिड जमा होने की वजह से। जब आप जब कोई भी मेहनत का काम करते हैं तो आपकी बॉडी में जो थकान महसूस होती है वो लैक्टिक एसिड की डिपॉजिट होने की वजह से जनरेट होती है। और ये क्यों होता है? जब मांसपेशियों में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, ठीक है ना। तो बी ऑप्शन आपका इंपॉर्टेंट है। लैक्टिक एसिड और कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में चीज़ें बदलती हैं और इस वजह से इनका डिपॉजिट बढ़ जाता है हमारे शरीर में, हमारे मसल्स में, इसीलिए हमारी मसल्स जो हैं वो पेनफुल हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आप देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखिए ये अच्छा क्वेश्चन है ये ये इसमें मैच द कॉलम आपको दिख रहा होगा, इसमें चीज़ों को मैच करना है, है ना, सूची वन सूची टू, ये इजी है।
अब देखिए इसमें सबसे इधर लिख दिया हुआ है ब्लड प्लाज्मा, एल्बुमिन, ग्लोबुमिन और फाइब्रोजन, ये कुछ प्रोटीन दिए हुए हैं। और ऊपर जो ब्लड का एक बड़ा पोर्शन होता है प्लाज्मा। देखिए ब्लड के कई सारे भाग होते हैं, एक तो प्लाज्मा होता है, उसके बाद आपके आरबीसी होते हैं, डब्ल्यूबीसी होते हैं, प्लेटलेट्स होती है ना, ये अलग अलग होते हैं। तो जो प्लाज्मा होता है उसमें नाइन्टी परसेंट तो लिक्विड होता है। हमारे पूरे शरीर में पच-, जो ब्लड है, हमारे ब्लड का पचपन फीसदी हिस्सा ब्लड प्लाज्मा, और उस ब्लड प्लाज्मा का नब्बे फीसदी हिस्सा क्या होता है, आपका वाटर होता है। इसके अलावा प्लाज्मा में कुछ प्रोटीन भी होते हैं जिनका जो किसी काम लिए जाते हैं, सबका अपना अलग अलग फंक्शन होता है, ठीक है। तो उन्हीं के बारे में हम लोग इसको बात करेंगे। तो इसी के तहत ये मैच द कॉलम करना है कि किसका क्या रोल है। अब देखिए इसमें आपको दिया होगा कि जब ब्लड मैच द कॉलम करना है, जो ब्लड प्लाज्मा होता है ये इसमें क्या है, हल्के पीले रंग का होता है। आप लोगों ने देखा होगा जो बीमारी होती है डेंगू खासतौर से, या जिसमें प्लेटलेट चढ़ाते हैं, तो वो येलो कलर का पाउच होता है, वो एक्चुअली प्लाज्मा लगाते हैं, है ना। तो ये तो हो गया आपका ए ऑप्शन। तो ए का आपका हो गया थ्री, है ना। यहाँ देखिए ए का थ्री कौन सा है, बी और सी दोनों में दिया हुआ है। एल्बुमिन क्या करता है, एल्बुमिन, एल्बुमिन एक प्रकार का प्रोटीन है, ठीक है, हमारे ब्लड में पाया जाता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल इसका होता है। ये ऑस्मोटिक दाब स्थापित करता है और हमारे शरीर से एक्सेस वाटर जो है उसको, उसके इंटेक को फ्लश आउट करता है। जब किडनी रोग होता है तो हमारे शरीर में एल्बुमिन रुकना बंद हो बंद हो जाता है, कम हो जाता है, वो यूरिन के रास्ते निकलने लगता है। इसी वजह से आप लोगों ने देखा होगा जो किडनी रोग से पीड़ित लोग होते हैं उनका ना बॉडी में जगह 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 पानी डिपॉजिट होने लगता है, सूजन आने लगती है, इसी की वजह से। तो ये हो गया और इसका ये हो गया। ग्लोब्यूमिन, ये भी एक प्रकार का प्रोटीन होता है, ये क्या करता है, ये हमारी इम्यूनिटी बढ़ाता है, ठीक है, संक्रामक रोगों से बचाता है। और फाइब्रोजन खून का थक्का जमाता है। तो ये आपका मैच द कॉलम हो गया। ये तीन जो प्रोटीन है ना भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। एल्बुमिन के बारे में बता दूं, जो आप अंडा खाते हैं ना, अंडे के ऊपर जो वाइट लेयर होती है वो प्रोटीन की, वो पूरी एल्बुमिन नेचर की होती है, एल्बुमिन ही होता है प्रोटीन, है ना, वो ध्यान दीजिएगा। तो ब्लड प्लाज्मा, इसके अंदर ही ये सारे प्रोटीन होते हैं और सबका अलग अलग फंक्शन है। पेपर में हजारों बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, एल्बुमिन वाला भी, अब फाइब्रोजन वाला तो खूब पूछा गया। जो खून का थक्का, आपका हाथ कहीं कट जाए तो कुछ देर बाद धीरे धीरे खून का थक्का जम जाता है, वो किसकी वजह से, फाइब्रोजन की वजह से। अगर फाइब्रोजन ना हो तो आपका खून बहता रहेगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसमें सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पॉलिटी से आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है ये, जो पब्लिक अदालत होती है, लोक अदालत, जो जल्दी निपटारा करने के लिए ना मुकदमों को कई बार लोक अदालतें बनाई जाती हैं, तो इसमें कौन सी बात सही है इसके बारे में। देखिए पहला बोल रहा है कि लोक अदालत के सभी पक्षों, देखिए पहला क्वेश्चन पॉइंट क्या है इसमें, लोक अदालतों के संबंध में सही बात क्या है ये पूछा गया है। तो ऑप्शन ए है लोक अदालत के फैसले सभी पक्षों पर बाध्यकारी होते हैं। ऑप्शन बी लोक अदालत का केवल सिविल मामलों में दखल है, जी नहीं।
प्रत्येक लोक अदालत में सेवारत या सेवानिवृत्त न्यायिक अधिकारी ही नियुक्त होते हैं। मतलब जो लोक अदालत होते हैं उसमें सेवानिवृत्त जुडिशियल ऑफिसर ही हो सकते हैं। जी ऐसी बात नहीं है। और डी नन ऑफ दीज, इसमें जो ए ऑप्शन है ये हमारा करेक्ट है। ये हमारे भाई पूरे मतलब बाध्यकारी होते हैं, है ना, ये दोनों पक्षों पे, सभी पक्षों पे बाध्यकारी होते हैं। तो जो सिक्स्थ ऑप्शन है इसमें आपका जो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट दिख रहा है, ठीक, सिक्स्थ का ए हो गया। देखिए हमारी टेस्ट सीरीज़ स्टार्ट हो गई है। टेस्ट सीरीज़ आपको एक से दो दिनों के अंदर वो ऐप पे दिख जाएगी, आप चाहेंगे तो उसको देख सकते हैं, उसको क्वेश्चन को कर सकते हैं, बहुत फ़ायदा मिलेगा आप लोगों को निश्चित रूप से। क्विज़ आप लोग कर रहे होंगे, टेलीग्राम ग्रुप में क्विज़ लगातार अब अपलोड की जाएंगे, टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइएगा, ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी और इसको अच्छे से फिर से सॉल्व कर लीजिएगा आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अगर हम चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, भारत सरकार अधिनियम 1935, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 है ना, इसके उल्लेखित निर्देशों के दस्तावेज 1935 का जो अधिनियम है ना, भारत के संविधान का, वर्तमान संविधान का भी करीब दो तिहाई हिस्सा वो 1935 का जो एक्ट था उसी से लिया गया सीधे सीधे। तो ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, भारत सरकार अधिनियम मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में उल्लेखित निर्देशों के दस्तावेज भारत के संविधान में 1950 में किस रूप में समाहित किए गए मुख्य रूप से। मतलब देखिए क्वेश्चन कैसे घुमा के ये लोग पूछ रहे हैं, सीधा सीधा क्वेश्चन हम इसमें बोल सकते थे कि भारत सरकार अधिनियम के जो मुख्य जो डॉक्यूमेंट्स थे है ना, वो हमारे संविधान के किस हिस्से में खास तौर से दिखाई देते हैं, फंडामेंटल राइट में या राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत में या कार्यपालिका की शक्ति के परिमाण में या भारत सरकार की कार्रवाई के संचालन में। तो आंसर इसमें आएगा राज्य के जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, directive principle of state policy है ना, आर्टिकल 36 से आर्टिकल इक्यावन, ये सीधा सीधा इसमें समाहित होता है जो दस्तावेज लिए गए हैं 1935 के डॉक्यूमेंट से हमारे संविधान में, ठीक। तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। आठवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एडजर्नमेंट मोशन की बात कर रहे हैं, कार्य स्थगन है ना, वर्क एडजर्नमेंट, जो संसद में जब कार्रवाइयाँ होती हैं तो उसमें कार्य स्थगन का प्रस्ताव का मतलब महत्व क्या है। कार्य स्थगन मतलब कि सब कुछ रोक के अभी इमरजेंसी बात कीजिए, है ना, जो कार्रवाई चल रही है उस पर भी कुछ नहीं करना, सीधे एक इमरजेंसी मैटर पे बात करने की बात होती है, है ना, मोटी मोटी बात यही है। तो स्थगन प्रस्ताव का क्या लक्ष्य होता है, सबसे पहले देखिए, सार्वजनिक महत्व के किसी महत्वपूर्ण मामले पर चर्चा की अनुमति मांगना, बी विपक्षी सदस्यों को मंत्री की सूचनाएं एकत्र करके देना, सी अनुदान मांगों में किसी राशि विशेष की कटौती के लिए अनुमति मांगना, डी तत्कालीन संसदीय प्रक्रिया को रोककर अविलंबनीय महत्व के मुद्दों पर चर्चा करना। मतलब कोई बहुत इंपॉर्टेंट जो मैटर होता है उस पर चर्चा करने के लिए संसद की जो उस समय जो प्रोसीडिंग्स चल रही होती है किसी काम पे, तुरंत सब कुछ उसको अर्जेंट किया जाता है और तुरंत जो जनता के हित का सबसे बड़ा मुद्दा होता है उस समय उस पर तुरंत चर्चा शुरू हो जाती है। तो जो डी ऑप्शन है वो बहुत अच्छे से क्लेरिफाई कर रहा है, डी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, डन।
नाइन्थ क्वेश्चन की ओर हम लोग आगे चल रहे हैं। नाइन्थ क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड है। सुप्रीम कोर्ट के मूल अधिकार क्षेत्र में कौन से टॉपिक आते हैं? देखिए सुप्रीम कोर्ट में कौन कौन से मुकदमे आते हैं उनको अलग अलग तरीके से कैटेगराइज किया गया। सुप्रीम कोर्ट में अलग अलग प्रकार के कई मुकदमे आते हैं, जैसे कि आ, कुछ ऐसे मुकदमे होते हैं जो कि सीधे सुप्रीम कोर्ट में ही आते हैं, कुछ ऐसे होते हैं कि जो लोअर कोर्ट से फिर हायर कोर्ट की ओर आते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो रिट होती हैं सुप्रीम कोर्ट में जो आती हैं, है ना, अलग अलग कैटेगराइजेशन होती है। तो इसमें पूछा हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन से ऐसे टॉपिक हैं या क्षेत्र हैं जो मूल अधिकार क्षेत्र में, मतलब जिसमें सीधे सुप्रीम कोर्ट में ही मैटर आएगा। पहला पॉइंट, भारत सरकार तथा एक या एक से अधिक राज्यों के बीच अगर कोई डिस्प्यूट है, इंडियन गवर्नमेंट या का किसी स्टेट से या स्टेट स्टेट का, या एक या एक से अधिक राज्यों से आपस में डिस्प्यूट हो गया है, तो ये तो देखो सीधे सुप्रीम कोर्ट आएगा, ठीक है। दूसरा, संसद के किसी सदन अथवा राज्य की विधायिका के चुनाव से संबंधित कोई विवाद है, ये डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जी नहीं। भारत सरकार तथा किसी संघीय क्षेत्र के बीच कोई विवाद है, डायरेक्ट नहीं। दो या दो से अधिक राज्यों के बीच का विवाद, बिल्कुल सही। तो पहला और चौथा पॉइंट हमारा सही है, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। ये देखिए, ये सारे मैटर सुप्रीम कोर्ट में सुने जाते हैं, ध्यान दीजिएगा, लेकिन प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में आपको पहला और चौथा दिखेगा। प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में पहला और चौथा है, बाकी कुछ एपेलेट हैं, है ना, अलग अलग कैटेगरीज के हैं, लेकिन सुने सारे जाते हैं। तो सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया। दसवें क्वेश्चन की ओर अगर आप देखेंगे, दसवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है, भारतीय संविधान के किस प्रावधान में प्रावधान का प्रभाव शिक्षा पर पड़ता है? एजुकेशन की बात कर रहे हैं। हमारे संविधान जो कुछ हिस्से दिए हुए हमारे संविधान के, इसमें किसका प्रभाव हमारे एजुकेशन में पड़ता है? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, हाँ जी, हमारे छत्तीस से लेके इक्यावन के बीच में कई ऐसे आर्टिकल है जिसका सीधा प्रभाव हमारे एजुकेशन सिस्टम में पड़ता है। जैसे बेसिक एजुकेशन के ऊपर बात कर रहे हैं या प्राइमरी एजुकेशन के ऊपर बात कर रहे हैं, आर्टिकल चालीस की बात बात कर रहे हैं हम लोग, तो दिखता है। हाँ जी, ये ऑप्शन तो करेक्ट है। दूसरा, ग्रामीण एवं नगरीय स्थानीय निकास, हाँ जी बिल्कुल इसका भी पड़ता है, प्राइमरी एजुकेशन की बात पड़ती है। पांचवी अनुसूची, छठी अनुसूची, इन दो अनुसूचियों में ना ट्राइब्स की बात हो, जनजातीय जीवन की बात हो रही है, जनजातीय लोगों के सुरक्षा की बात हो रही है, क्षेत्रों की बात होती है, तो तीसरा चौथा तो गलत है। सातवीं अनुसूची में केंद्र और राज्य में शक्तियों का बंटवारा है, तो उसमें शिक्षा को भी समवर्ती सूची में रखा गया है, तो ये भी इससे रिलेटेड है। तो पहला, दूसरा और पांचवा, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। हाँ जी, डन। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से कौन सा नागरिकों का मौलिक कर्तव्य है? अब यहाँ देखिए कर्तव्य की बात हो रही है। अब इसमें जो हमारा एक मिनट मुझे दीजिएगा, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, मैं ब्रश को फिर से स्टार्ट कर लूँ। हाँ, भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से कौन से नागरिकों के मौलिक कर्तव्य हैं, मतलब फंडामेंटल ड्यूटीज, आर्टिकल 51 ए की बात हो रही है। कौन कौन सी चीज़ इसमें, कौन कौन से हमारे जो इस, इसमें स्टेटमेंट हैं वो फंडामेंटल ड्यूटीज़ में हमें मौलिक कर्तव्यों में आते हैं। पहला, अपनी मिश्रित संस्कृति की समृद्ध विरासत का संरक्षण करना, ठीक है। इसके बाद अगला क्या बोल रहा है, कमज़ोर वर्गों को सामाजिक अन्याय से रक्षा करना, हम्म, ऐसा कुछ नहीं है, ये हमारे मौलिक कर्तव्य में नहीं आता भाई, है ना, ये तो सरकार करेगी। वैज्ञानिक मनोवृत्ति तथा शोध भावना का विकास करना, हाँ जी ये होगा, ठीक है। व्यक्तिगत और सार्वजनिक गतिविधियों में सभी क्षेत्रों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए प्रयत्नशील रहना, हाँ जी बिल्कुल ठीक है। तो पहला, दूसरा और चौथा, तीसरा छोड़ दो बस, ठीक है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट है, सी ऑप्शन, ठीक है, सी ऑप्शन आपका करेक्ट है, वेरी गुड। क्वेश्चन कैसे है मुझे ज़रूर बताइएगा, क्वेश्चन में और आप कैसा चाहते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। अपनी तरफ से हमने वो क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं, उन क्वेश्चन को शामिल किया है जो कि परीक्षा में लगातार जिस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आजकल एमसीक्यू क्वेश्चन बहुत पूछे जा रहे हैं, और इसके हमने लिए हमने ना उत्कृष्ट मटेरियल को भी चूज़ किया है। सिंपल किसी गाइड से या किसी किताब से करने में फ़ायदा नहीं है, किताब इन द सेंस कि अब जो मानक किताबें हैं उसका ही उपयोग किया गया है। बारहवां क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि कुछ स्टेटमेंट दी हुई हैं, इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक। पहला पॉइंट है कि केंद्रीय मंत्री परिषद सामूहिक रूप से संसद के प्रति उत्तरदायी होती है। देखिए क्वेश्चन हजार बार आया है। हमारे जो कैबिनेट है वो सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, मतलब लोकसभा में जब तक बहुमत रहेगा तब तक ही, सॉरी, जब तक लोकसभा में बहुमत रहेगा तब तक ही सरकार रिस्पॉन्सिबल रहेगी, मतलब तब तक सरकार चल पाएगी, ठीक है। तो लोग यहाँ संसद नहीं आएगी, लोकसभा आएगा। जो मंत्रिपरिषद हमेशा हमेशा लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, ना कि संसद के प्रति। संसद लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति तीनों से मिलकर बनता है। दूसरा ऑप्शन, तो पहला तो गलत हो गया भाई, ठीक है, तो ये तो खत्म हो गया, जहाँ जहाँ वन है खत्म हो गया, आंसर तो सीधे दूसरा और तीसरा होगा अगर हम फटाफट एलिमिनेट करें तो, है ना। लेकिन खैर, केंद्रीय मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद बने रह सकते हैं, बिल्कुल सही बात। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को विधायी कानून प्रस्ताव के बारे में सूचित करेंगे, बिल्कुल ठीक बात, तो ठीक है, बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है भाई। नेक्स्ट तेरहवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है, संसद इंटरनेशनल ट्रीटीज़ को लागू करने के लिए संपूर्ण भारत अथवा भारत के किसी राज्य के लिए कोई कानून बना सकती है। मतलब हाँ, अब देखिए किसी विदेशी देश से दूसरे देश से अगर भारत को कोई संधि करनी है, ये सब करना है, तो इसके लिए भारत सरकार किसी भी एरिया में अपने कानून बना सकती है। जैसे बांग्लादेश के साथ हमने कॉन्क्लेव वगैरह एक्सचेंज किए थे, या बांग्लादेश के साथ हम कोई ट्रेन चला रहे हैं, तो इसके लिए हम कोई भी कानून बना सकते हैं। इसके लिए हमें किसकी सहमति लेने की आवश्यकता है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। देखिए ऑप्शन आपके आप सामने क्या दिए हुए हैं, सभी राज्यों की सहमति लेनी पड़ेगी, जी नहीं। आधे से ज़्यादा राज्यों की, जी नहीं, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं है। संबंधित राज्य की सहमति लेनी पड़ेगी, जी नहीं। बिना किसी राज्य की सहमति, डी ऑप्शन अब आपका करेक्ट है, क्योंकि विदेशी मामलों में सारी ताकत भारत सरकार के पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र और राज्यों के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने के भारत के उच्चतम न्यायालय की शक्ति किसके अंतर्गत आती है? अब देखिए, देखिए हमारे सुप्रीम कोर्ट के पास ना अलग अलग प्रकार की पावर है, जैसे कि एडवाइस देने की की शक्ति अलग है, अपीली मुकदमों को देखने की शक्ति अलग है, मूल अधिकार क्षेत्र में आने वाले मुकदमों की शक्ति अलग है और रिट वाले मुकदमों की शक्ति अलग है। अब केंद्र और राज्यों के बीच में अगर विवाद होता है तो किसमें आता है? वो मूल अधिकार में आता है, मूल अधिकार के जो क्षेत्र है उसमें आता है, ठीक है।
मतलब ये सीधे सीधे सुप्रीम कोर्ट में ही सुने जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट का प्रारंभिक अधिकार क्षेत्र है, ठीक है, C option correct. Next question की ओर अगर आप चलते हैं, पंद्रहवें क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चंस कैसे हैं मुझे प्लीज़ बताइएगा, कितने क्वेश्चन सही हुए हैं वो भी बताइएगा। यदि किसी व्यक्ति की गिरफ्तारी के विधिक आधार पर या कानूनी तौर पर वैध नहीं है तो उसे रिहा करने के लिए न्यायालय निम्नलिखित में से कौन सी रिट जारी करता है? सीधी बात है भाई, किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया गया है, है ना, तो उसे तुरंत कोर्ट में सामने लाना पड़ेगा उसको, है ना, सीधे सीधे कोर्ट के सामने उसको प्रस्तुत करना पड़ेगा। बंदी प्रत्यक्षीकरण, इसीलिए तो सुना होगा आप लोगों ने कि अरेस्ट के 24 घंटे के अंदर उसे कोर्ट में प्रस्तुत करना होता है, इसी के तहत, ठीक है। ए ऑप्शन है, ए ऑप्शन है बंदी प्रत्यक्षीकरण कि तुरंत उसको जो कोर्ट है उसके सामने प्रस्तुत किया जाता है कि किसी की भी इलीगल डिटेंशन ना हो पाए। सोलहवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से किसके माध्यम से संवैधानिक संशोधन विधेयक को पारित करना अनिवार्य भूमिका मानी जाती है? क्या है, निम्नलिखित में से किसके माध्यम से संवैधानिक संशोधन विधेयक को पारित करने में अनिवार्य भूमिका मानी जाती है? मतलब सिंपल, जब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होता है तो आर्टिकल 368 का यूज़ होता है, आपको पता है। और संविधान संशोधन की जो ताकत है वो लोकसभा राज्यसभा के पास है, संसद केंद्र के पास, विधानसभा को कोई लफड़ा इसमें उसमें उस कंडीशन में नहीं रहता है, ठीक है। तो इसमें जो आप देखेंगे सीधे सीधे ऑप्शन में तो ऑप्शन वन और ऑप्शन टू ही करेक्ट है, ठीक है, डन। विधानसभा विधान परिषद का कोई रोल नहीं है, ठीक है। चलिए सत्रहवां क्वेश्चन क्या बोला, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा निम्नलिखित में से, एक मिनट, हाँ, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में जोड़ा गया? मतलब सीधी बात है, फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में डी पी एस पीज़ में क्या अमेंडमेंट किया गया या क्या नई चीज़ जोड़ी गई है, ये आपसे पूछ रहा है। ऑप्शन ए, स्त्री और पुरुष दोनों को समान कार्य के लिए समान वेतन, equal wages for equal work, है ना, ये भी पहले से ही था, नया नहीं जोड़ा गया। उद्योगों के प्रबंधन में कामगारों की सहभागिता, ये जोड़ा गया है। जो मैनेजमेंट है, जो इंडस्ट्री का, कारखानों में जो मैनेजमेंट है, उसमें लेबर्स की यूनिट को भी रखा जाए, मतलब मजदूरों की तरफ से भी कोई उनका नेतृत्व करने वाला व्यक्ति भी मैनेजमेंट का हिस्सा होना चाहिए, ये बात जोड़ी गई है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट है, बाकी सारे पहले से। आर्थिक रूप से कमजोर लोग, जो ई डब्ल्यू एस के लिए जो दस परसेंट का आरक्षण दिया गया है, उसके लिए संविधान के किस हिस्से में संशोधन किया गया है? देखिए किस आर्टिकल में संशोधन किया गया है, चौदह पंद्रह, पंद्रह सोलह, चौदह सोलह, चौदह पंद्रह सोलह, जल्दी बताइएगा। आंसर होगा पंद्रह और सोलह में चेंजेस किए गए हैं। बी ऑप्शन आपका एकदम करेक्ट है, पंद्रह और सोलह। अब बताइएगा, बिना जाति धर्म भेदभाव के आपको सारे अवसर प्रदान करना बराबरी के, और इसके साथ साथ सरकारी नौकरियों में बराबरी का अवसर, इसके अंतर्गत अमेंडमेंट किया गया है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट है, डन।
उन्नीसवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत म्यूनिसिपल ये सॉरी विधान परिषदों की शुरुआत की जाती है? मतलब भारत के कई राज्यों में आपको पता है कि लेजिस्लेटिव काउंसिल है, विधान परिषद है, मतलब अपर हाउस है, तो ये किस आर्टिकल के तहत इसको जनरेट कर सकता है स्टेट, रिकमेंडेशन कर सकता है? आर्टिकल 169 इससे रिलेटेड है। आर्टिकल एक सौ उनहत्तर के तहत कोई राज्य अनुशंसा कर सकता है उस राज्य, कोई राज्य की विधान सभा अनुशंसा कर सकती है उस राज्य में विधान परिषद के निर्माण के लिए, ठीक है। अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश में विधान परिषद के टेस्ट हुए, ओ, इलेक्शंस हुए ना, तो यहाँ से ये क्वेश्चन पेपर में पूछा जा सकता है, क्योंकि पहले भी कई बार पेपर में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस कमीशन का सुझाव था कि राज्यपाल को राज्य से बाहर का एक प्रतिष्ठित व्यक्ति होना चाहिए और उसे एक ऐसा न्यूट्रल व्यक्ति होना चाहिए जिसके गहन राजनीतिक जुड़ाव ना हो या उसने पिछले हाल के वर्षों में राजनीति में भाग ना लिया हो। मतलब कि ये एक सरकारिया कमीशन आया था जो उन्नीस सौ तिरासी में, उसने बोला था कि भाई अब देखो राज्यपाल तो ना सरकार, केंद्र सरकार चुन के भिजवाती है राष्ट्रपति की तरफ से, लेकिन वो ऐसा व्यक्ति होना चाहिए जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड ना हो, उसके बाद जिस स्टेट में भेजा जा रहा है उसको उस स्टेट से बिलोंग ना करता हो, ताकि वहाँ की जो पॉलिटिक्स है उसमें इंटरेस्ट उसका ना रहे, है ना। तो ये सैनिटी बनाने के लिए उस पोस्ट की कि उस पोस्ट की जो का सम्मान हो बना रहे, है ना, पॉलिटिकल व्यक्ति ना रहे, ताकि उसके जो निर्णय है वो प्रभावित ना करें किसी को, है ना, बायस ना हो वो, इसके लिए सरकारिया कमीशन ने ये रिकमेंडेशन दी थी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में जो वोटिंग राइट हैं और निर्वाचित होने का अधिकार है किस प्रकार का अधिकार है? मूल अधिकार है, नैसर्गिक अधिकार है, संवैधानिक अधिकार है या विधिक अधिकार है? तो देखिए 325 326 आर्टिकल अगर आप देखेंगे तो वहाँ आपको दिखेगा कि ये क्षेत्रीय मताधिकार जो मताधिकार है ये लगभग हमारा संवैधानिक अधिकार है। तो जो सी ऑप्शन आपका ये करेक्ट है, सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। नेक्स्ट, पहली बार लोकपाल विधेयक का प्रस्तुत किया गया था, याद रखिए पहली बार लोकपाल विधेयक की चर्चा हुई थी उन्नीस सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ अड़सठ में स्वीडन में सबसे पहले कंसेप्ट किया गया था, उसके बाद भारत में चर्चा शुरू हुई थी उन्नीस सौ अड़सठ में, ठीक है। लक्ष्मी सिंह मित्तल सिंह जो सिंघवी थे, है ना। तो बाईसवें का आपका सी हो गया। भारत, तेईसवां क्वेश्चन है, भारत के दो सबसे पुराने ज्ञात मध्य पाषाणकालीन स्थल कौन से हैं? देखिए मध्य पाषाण मतलब मेसोलिथिक एरा, पत्थरों का काल, मध्य पाषाण काल, सराय नाहरा और मधरा, ये उत्तर प्रदेश के दो स्थान हैं प्रतापगढ़ के आसपास अगर आप देखेंगे तो इन जगहों से मध्य पाषाण काल के बहुत साक्ष्य आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। कोल्डिहवा में तो चावल के भूसे के भी साक्ष्य मिलते हैं, ये नवपाषाण काल का भी है और नवपाषाण काल का ज़्यादा कोल्डिहवा दिखेगा आपको, ठीक है। तो ये और ये ऑप्शन आपका इसमें थोड़ा सा फिट बैठ रहा है वैसे, ठीक।
वर्ण व्यवस्था का विवरण सबसे पहले कहाँ मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है, ठीक है, ध्यान देना। ऋग्वेद के दसवें मंडल में, जहाँ ऋग्वेद देखिए मिल जाओ, बात खत्म, ए ऑप्शन। वर्ण व्यवस्था कि चार वर्णों में हमारा समाज विभाजित है ना, क्षत्रिय, वैश्य, ब्राह्मण, शूद्र, है ना, इसमें ये व्यवस्था कहाँ पता लगती है? ऋग्वेद में। उस समय तक जो ये व्यवस्था थी वो कर्म मूलक थी कि जो जैसा कर्म कर्म करता था वो उस व्यवस्था से संबंधित हो जाता था, उस वर्ण व्यवस्था से। बाद में ये व्यवस्था जन्म मूलक हो गई, जिसकी वजह से सारे विवाद उत्पन्न हुए। अंतिम क्वेश्चन आज का, ये प्राचीन काल की हमारी नदियाँ हैं, इनको मैच कर देना है भाई फटाफट। प्राचीन काल में या ऋग्वैदिक काल में नदियों के क्या नाम थे? शतुद्री, मुझे एक चीज़ याद है, शतुद्री को सतलुज याद रखो। तो बी का सीधे टू देखो कौन कौन से में है, बी का टू यहाँ पे भी है, बी का टू यहाँ पे भी है। अब देखिए सरस्वती घग्गर हाकरा इसी को बोलते हैं, है ना, तो ये भी हो गया। तो ए का फाइव, ए का फाइव, बी ऑप्शन आपका सीधे करेक्ट है। इसमें जो पुरुषणी है वो किस नदी को बोला गया है? रावी को बोला गया। विपाशा किस नदी को बोला गया? वो बोला गया व्यास को, ठीक है, डन। ये थे पच्चीस क्वेश्चन, कैसे लगे मुझे ज़रूर बताइएगा। बहुत कोशिश करके अच्छे क्वेश्चन बनाए गए हैं। कंटेंट बहुत लिमिटेड आ रहा है आप लोगों के लिए, लेकिन बहुत ही काम का कंटेंट है। पचास क्वेश्चन आ चुके हैं पीसीएस के लिए। अब बताइएगा कितने आपके स्कोर आ रहे हैं। नेक्स्ट लेक्चर भी जल्दी आएगा। सुपर टेट और केवीएस के लिए नेक्स्ट लेक्चर आ रहा है। आप लोग परेशान ना हो, जो भी लेक्चर्स आएँ उसको आप ईमानदारी से करते रहिए, निश्चित रूप से फ़ायदा होगा। Thank you, thank you so much, bye bye.